अब काफ़ी आसान हो गया है ये चीज़ें जानना कि बच्चे ने सर नीचे कर लिया है। हे गाइज, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो, बिकॉज हेड डाउन जो प्रोसेस होती है प्रेगनेंसी के अंदर, ऐसे चुनिंदा लक्षण होते हैं। इसके ओवरऑल वीडियो के अंदर मैं पांच लक्षण बताऊंगी, जिससे अभी के अभी लगभग चार मिनट के अंदर इस वीडियो को मैं समेटूंगी और आपको आइडिया लग जाएगा कि आपके बच्चे ने सर नीचे कर लिया है। यहाँ एक तस्वीर लगा रही हूँ, ये नॉर्मल डिलीवरी का बेस्ट पोजीशन होता है, सेफेलिक पोजीशन या head down process, baby dropping process, अनेकों नामों से ये जाना जाता है। कुछ डिटेल जानने के लिए लास्ट तक वीडियो को वॉच कीजिएगा गाइज। मैं इसमें अपना कुछ कह सकते हैं कि लक्षण और सिम्टम्स ऐसे बताऊंगी जो आप आसानी से जान लेंगे। हे गाइज, मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। यहाँ पे बात करते हैं सिम्टम से रिलेटेड। उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि हेड डाउन प्रोसेस क्या होता है, ये आखिर कब होता है प्रेगनेंसी के दौरान। सबसे पहले जान लेते हैं कि हेड डाउन प्रोसेस जिसमें बच्चे का सर नीचे रहता है, यहाँ तस्वीर लगा रही हूँ, और बच्चे का पैर जो है वो माँ के पेट में नाभि के ऊपर दिखता है और नाभि के ऊपर रहता है, वही बेबी किक्स आती है। अब बातें करते हैं इस चीज़ के ऊपर कि हमें कैसे पता चलेगा कि बच्चे ने हेड डाउन कर लिया। चलिए फर्स्ट सिम्टम्स के ऊपर बात करते हैं। यहाँ अगेन एक तस्वीर लगा रही हूँ, इसमें आप देख सकते हैं कि बच्चे ने जब सर नीचे किया तो बच्चे का जो ओवरऑल वेट है या बेबी पोजीशन है वो नाभि के नीचे जा पहुँचा है। ये पहला सिम्टम्स है। दूसरा सिम्टम्स ये होगा, आपको नाभि के निचले हिस्से में पेन और भारीपन महसूस होगी। थर्ड सिम्टम्स के ऊपर बात करते हैं लुक को लेकर। क्या ये बातें सच है कि पेट के आकार या पेट के लुक को देखकर हम आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है? अब ये है कि ये जिनको ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है ना बच्चों का, वो अंदाज़ा लगाती हैं, लेकिन फिर भी मैं यहाँ बता दूँ, आप खुद से अपने पेट को मिरर में देख सकती हैं। अगर पेट का आकार, यहाँ अगेन एक तस्वीर लगा रही हूँ, नाभि के नीचे में ज़्यादा निकला हुआ है, इससे आप भी अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आपके बच्चे ने सर नीचे कर लिया है। गाइज फोर्थ पॉइंट के ऊपर ये बात करते हैं, जब भी हेड डाउन या baby ड्रॉपिंग प्रोसेस जाता है, एक महिला के क्रेविंग्स के ऊपर बात करते हैं, आपको पहले से ज़्यादा भूख लगने लगती है, खाना पीना सब कुछ अच्छा लगता है और कई बार ऐसा फीलिंग आएगा आपको अंदर से कि पेट में कुछ स्पेस बच चुका है। यहाँ तस्वीर लगा रही हूँ हेड डाउन की, अगेन देख सकते हैं नाभि के ऊपर में एक अच्छा खासा जगह दिख रहा है, जिससे आपको ऐसा लगेगा कि खाने पीने में अब थोड़ा सा पहले से राहत हुई है। क्योंकि जब भी बच्चा कह सकते हैं फिफ्थ मंथ तक प्रेगनेंसी के या छठे महीने तक क्या होता है कि पेट में ऐसे लगेगा कि कुछ कुछ खास जगह नहीं है जिससे हम खाना वगैरह खा पाएँ।
अब यहाँ लास्ट और फिफ्थ पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। ये पॉइंट मैंने स्टार्टिंग में ही बता दी थी बेबी किक्स को लेकर कि जब भी बच्चे का सर नीचे जाता है, बेबी किक्स या बच्चे हलचल जो करते हैं, जो लात मारने की प्रक्रिया होती है वो नाभि के ऊपर करते हैं। पाँच के पाँच पॉइंट्स आपको मैच हो गए। आप खुद तस्वीर देखकर हेड डाउन प्रोसेस वाली अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बच्चे नाभि के ऊपर पैर है तो नाभि के ऊपर ही बेबी किक्स करेंगे। गाइज अब ये जानेंगे कि आखिर ये प्रक्रिया होती कब है। प्रेगनेंसी के 30 या 32 वीक के बाद कभी भी आपका बच्चा जो है वो हेड डाउन प्रोसेस कर सकता है। एक बहुत स्वीट सा सवाल मेरी सब्सक्राइबर ने कल रात में ही पूछा था ये चीज़ें कि जब एक बार बच्चे सर नीचे कर लेते हैं तो क्या वो दोबारा ऊपर करते हैं, यानी कि हेड डाउन प्रोसेस में क्या ये चेंजेस आती है कि बच्चे की पोजीशन बदल जाए, सर जो नीचे है वो सर ऊपर चला जाए। तो गाइज देखिए, ऐसा कुछ कंफर्म नहीं है, लेकिन एक परसेंट चांसेस, बहुत रेयर चांसेस होती है कि बच्चे अपने सर को अगेन ऊपर लेके जाए, वैसे नहीं जाते हैं फिर भी, लेकिन हम मान के चलते हैं कुछ एक बच्चे अभी तक के हिस्ट्री में ले जा चुके हैं। गाइज I think सारे पॉइंट्स के ऊपर बातें हो गई, मैंने आपका ज़्यादा टाइम नहीं लिया। चलिए मिलती हूँ कल की नई वीडियो में। अब आप मुझे कमेंट करके ये बताइए कि आपका हेड डाउन प्रोसेस हो गया है।